गाइज आपकी स्क्रीन पर आपको जो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, इस क्वेश्चन से रेलवे ग्रुप डी में भैया दो क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछली बार। एक आरआरबी ग्रुप डी में 12/9/2022 को पूछा गया है, एक 19/9/2022 को पूछा गया है। सेम यही पैटर्न पर आधारित एक तरफ आपको ये डायग्राम दिया हुआ था और इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित आरेख में बोमेन्स कैप्सूल के क्षेत्र को दर्शाता है। आपके ऑप्शंस है, ऑप्शन नंबर ए में ए है, बी में सी है, ऑप्शन नंबर सी में बी है, ऑप्शन नंबर डी में ई है। ये ए बी सी डी ई इनके बारे में आपको पता होना ज़रूरी है कि ये किस किस को दर्शा रहे हैं और ये चित्र है किसका। बताइए, अगर आप में से कोई भी भाई अगर इस डायग्राम को पहचान रहा है तो मुझे बताइए कि ये ए किसको दर्शाता है, बी किसको दर्शाता है, सी किसको दर्शाता है, डी किसको दर्शाता है, ई किसको दर्शाता है। जब आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तो अच्छे अच्छे स्टूडेंट यहाँ पर भैया अपना मेंटल लेवल खो देते हैं। बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और यकीन मानिए इस जगह से रेलवे की अलग-अलग एग्जाम में कम से कम 10 से 15 क्वेश्चन पूछे गए हैं इस कॉन्सेप्ट पर। मैं आपको बता दूं, kidney की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो होती है nephron. क्या होती है? nephron. तो उस एक nephron का डायग्राम है ये। ये जो ए होता है ये बोमेन्स कैप्सूल को दर्शाता है। बोमेन्स कैप्सूल, बोमेन का संपुट आपने नाम सुना हो तो ये कप के समान आपको दिखाई देने, दिखाई देने वाली एक संरचना होती है। ये देखिए, जिसमें ग्लोमेरुलस फिल्टर लगे हुए होते हैं जो ब्लड को फिल्टर काम, फिल्टर करने का काम करते हैं। इसके अंदर लगे हुए होते हैं भैया वो ग्लोमेरुलस फिल्टर, ग्लोमेरुलस के गुच्छे जो उपकला उत्तक के बने हुए होते हैं, सॉरी उपकला उत्तक के नहीं, एस्क्यूमस टिश्यू के बने हुए होते हैं, ठीक है। और ये बी वाली जो संरचना आपको दिखाई दे रही है ये होता है भैया पीसीटी, प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। और ये सी नंबर पर जो आपको दिखाई दे रहा है ये लूप ऑफ हेनले, ये हेनले का लूप है भैया। ये उतरती हुई नली है और ये चढ़ती हुई नली है। ये अवरोही क्रम है, ये आरोही क्रम है। जो डी होता है ये डीसीटी को दर्शा रहा है और जो ई है भैया ये कनेक्टिंग डक्ट यानी कि जो संग्रहित नलिका है, संग्रहित जो नलिका है ये उसको दर्शा रहा है। अब देखिए होता क्या है, ध्यान से समझना मेरी बात को भैया। ये संग्रहित नलिका कलेक्टिंग डक्ट है भैया।
अब ये देखो, ये है, ये जो आपको कप के समान ये जो संरचना दिखाई दे रही है ना, इसमें क्या होते हैं, ग्लोमेरुलस फिल्टर होते हैं, ग्लोमेरुलस के गुच्छे होते हैं। एक तरफ से ब्लड आता है भैया और ब्लड इसमें चला जाता है। कहने का मतलब ग्लोमेरुलस जो फिल्टर कप के समान, इस कप में छलने के समान दिखाई देने वाली कुछ संरचनाएं होती है, है ना, जिन्हें कहा जाता है ग्लोमेरुलस के गुच्छे, ग्लोमेरुलस फिल्टर कहा जाता है, जिससे ब्लड छन करके दूसरी तरफ भैया निकल जाता है और उस ब्लड में से जो छना है वो नीचे आ जाता है। सबसे पहले पीसीटी में आएगा, पीसीटी में ग्लूकोज और एमिनो एसिड जो अमीनो अम्ल है उनका अवशोषण होगा। फिर ये लूप ऑफ हेनले है जिसमें अवरोही क्रम में पानी का पुनः अवशोषण होता है। आरोही जो क्रम होता है यानी कि चढ़ती हुई जो नलिका होती है उसमें नमक और आयंस और जो मिनरल्स होते हैं उनका अवशोषण होता है। डीसीटी में किसी भी प्रकार का अवशोषण नहीं होता। इसकी सहायता से जो यूरिन है, बचा हुआ जो भाग है, वो भैया इस जो संग्रहित नलिका होती है इसमें जाकर के इकट्ठा हो जाता है, संग्रहित हो जाता है। वो nephron की संरचना जब आप डिटेल में पढ़ोगे तब आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो नीचे मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है nephron की संरचना का, nephron के कार्यों का, तो वहाँ से जाकर के आप अच्छे से पढ़ सकते हो कि भाई nephron किस तरीके से काम करता है। और उसी nephron की संरचना पर आपको ये नाम दिए गए हैं। तो जो मैंने आपको बता दिया, ए बोमेन्स कैप्सूल को दर्शा रहा है, बी पीसीटी को दर्शा रहा है, सी हेनले का लूप को दर्शा रहा है, डी डीसीटी को दर्शा रहा है और ई संग्रहित नली को दर्शा रहा है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि बोमेन्स कैप्सूल को कौन दर्शा रहा है, तो भैया आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए में ए आंसर। इतनी बात क्लियर है, किसी को कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। उत्सर्जन तंत्र वाला चैप्टर अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर पढ़ सकते हैं। मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है। अगर आप में से कोई भी भाई रेलवे की तैयारी कर रहा है तो रेलवे वाले बच्चों के लिए मैंने बायोलॉजी का एक स्पेशल बैच स्टार्ट किया था एक फरवरी से, जिसमें मैं आपको बायोलॉजी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवा रहा था। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो वहाँ जाकर देख लीजिए। आज तक आपसे रेलवे ग्रुप डी में, एनटीपीसी में, हेल्प टेक्नीशियन में, आरआरबी जेई में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं लेटेस्ट, वो सभी क्वेश्चन मैंने प्रत्येक क्वेश्चन को कॉन्सेप्ट के साथ में सिखाया है भैया। उस बैच में छह चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, सातवां चैप्टर चालू है, सातवां चैप्टर भी लगभग लगभग समाप्त होने वाला है। एक दो दिन में उसकी क्लास स्टार्ट कर दूंगा। तो भैया वो छः सात चैप्टर है वो जा कर के पढ़ लीजिए आप। आपकी एग्जाम से पहले आपका सिलेबस कंप्लीट करवा दिया जाएगा। इस यूट्यूब चैनल पर मैंने बहुत सारे बायोलॉजी के चैप्टर करवा रखे हैं, बहुत सारे चैप्टरों के एमसीक्यू क्वेश्चन करवा रखे हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। इतनी बात क्लियर है? तो आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। यहाँ से आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं भैया, तो इन क्वेश्चनों को भी ध्यान से पढ़ लेना, ध्यान से समझ लेना, ताकि आपको फ़ायदा मिल सके। जो कॉन्सेप्ट था वो मैंने आपको सिखा दिया, यहाँ से किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐसे डायग्राम की सहायता से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो मैंने आपको बता दिया। अगली बार आपको याद रखना है। एक कल भी मैंने आपको बताया था, कल शाम को एक डायग्राम की सहायता से क्वेश्चन पूछे गए हैं और एक पिछले एग्जामों में एक इस डायग्राम से भी भैया आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चैनल पर नया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, अपने छोटे बड़े भाई बहनों के पास इस वीडियो को शेयर कर देना। मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको रेलवे वालों को भैया बायोलॉजी के जो स्पेशल कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको क्लियर करवा रहा हूँ क्वेश्चन की सहायता से। अलग से एक छोटी सी कॉपी ले लेना दस रुपये वाली, जिसमें भैया दस की पंद्रह की बीस की जो भी आती है उसमें स्पेशल जो कॉन्सेप्ट है इनमें जो क्वेश्चन करवा रहा हूँ वो क्वेश्चन कर लेना भैया, क्योंकि सौ में से सौ परसेंट ऐसे आपके एग्जाम में अगली बार आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ठीक है भाई, ओके। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम।